नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे RO और ARO, यूपी RO और ARO में जो पूछे गए थे हिंदी के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में, तो उन्हीं क्वेश्चन पे डिस्कस करेंगे कि उन क्वेश्चन में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। तो दोस्तों बने रहिए आप लोग मेरे साथ स्टार्ट से एंड तक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन जरूर क्लिक करें। बेल आइकॉन क्लिक करने से होगा ये कि जो मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी आप लोगों को आसानी से मिल जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहले हम लोग उपसर्ग से स्टार्ट करते हैं कि उपसर्ग में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए। तो दोस्तों उपसर्ग से पहले मैं आप लोगों को इसके नियम बता देता हूं। तो नियम इस प्रकार से कि वे शब्द जो किसी शब्द से पूर्व में लगकर उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं। जैसे कि पूर्व शब्द का जो होता है, जैसे कि मान लीजिए दोस्तों पूर्व शब्द जैसे कि पानी है, पानी ले लीजिए आप लोग, पानी, ठीक, जैसे कि पानी है दोस्तों तो पा आपका हो जाएगा उपसर्ग और नी हो जाएगा प्रत्यय। पा तो पा शब्द माना जाएगा उपसर्ग का दोस्तों, पा उपसर्ग मान लिया जाएगा। देखते हैं आगे संस्कृत के उपसर्ग देखिए दोस्तों, जैसे कि अति, अति, जैसे इसकी अतिशय, अतिशय में क्या हो जाएगा, अति हो जाएगा उपसर्ग। अत्याचार, अत्या हो जाएगा उपसर्ग। अतिसार, अति हो जाएगा अतिसार, तो ये अति शब्द उपसर्ग हो जाएगा। जैसे कि आ, बड़ा आ, आजीवन, तो बड़ा आ हो जाएगा प्रत्यय। आकार, आजीविका, तो बड़ा आ हो जाएगा आपका उपसर्ग। नेक्स्ट है परि, जैसे कि परिमाप, परिचय, परिमाण, तो परि, परि हो जाएगा आपका उपसर्ग। अब देखते हैं जैसे कि दोस्तों नी है, नी में क्या है, निर्गुण, निगम, निबंध, तो नी, नी है नी, तो ये उपसर्ग आपका हो जाएगा। अब उप, उप देखिए दोस्तों, उप में क्या है, जैसे कि उपकार, उपमान, उपयोग, तो उप, उपयोग में उप शब्द हो जाएगा उपसर्ग, उपमान में उप शब्द हो जाएगा उपसर्ग, उपकार में उप हो जाएगा उपसर्ग। अब हम लोग हिंदी के उपसर्ग देखते हैं दोस्तों। हिंदी के उपसर्ग में जैसे उपसर्ग में आ, जैसे कि अचेत, अमर, अशांत, तो आ ये आपके आ हो जाएगा, ये हिंदी के उपसर्ग, उपसर्ग है आ, अमर, अशांत, आ शब्द आपका ये उपसर्ग हो जाएगा। अब देखते हैं अन, जैसे कि अन में आ जाता है अनमोल, स्टार्टिंग का पहला शब्द अनमोल, अनजान, अनाचार, अन, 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 तो जैसे अनाचार का जैसे पूछा गया अनाचार का उपसर्ग क्या होगा, तो अनाचार का हो जाएगा अन। और जैसे कि भर, भरमार, भरषक, सॉरी भरषक, भरमार और भरपेट, तो भरपेट का उपसर्ग जैसे पूछा गया भरपेट का उपसर्ग क्या होगा, तो भर, भर, भर हो जाएगा उपसर्ग और पेट हो जाएगा प्रत्यय।
नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, जैसे कि दू, जैसे कि दू, दू का उपसर्ग हो जाएगा दुबला, दुगना, दुशाह। तो दुबला का उपसर्ग क्या होगा? दु, और दुगना का दु, दुशाह का दु उपसर्ग हो जाएगा। उनका उनासी, उनतीस, उनचास। I hope दोस्तों आप लोगों के ये समझ में आ रहा होगा, जो मैं आप जैसे मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ तो आप लोगों के समझ में आ रहा होगा दोस्तों। अब देखते हैं अरबी और फारसी के उपसर्ग, जैसे कि अल, अल मस्त, अर्थ हो जाएगा अल का, जैसे अल उपसर्ग है तो अर्थ इसका होगा अल मस्त, जैसे कि नवीन शब्द बनेगा जाके अलबत्ता, अलबेला। और जैसे कि उपसर्ग में बद, बद है तो बद मन क्या होगा जाए, हो जाएगा दोस्तों, बद में हीनता, बदतमीज, बदबू, इस टाइप से उपसर्ग अरबी फारसी के उपसर्ग होंगे दोस्तों। अब देखिए जैसे कि कम, कम का हो जाएगा अल्प, शुद्ध शब्द जो बनेगा वो अल्प, कमजोर, कमशिन, कम उपसर्ग, कमशिन, कम, ठीक। अब देखिए बा का ये सब अनुसार बनेगा जाके बनाम, बदौलत, बदन, बनाम का होगा उपसर्ग बा और बदौलत का बा। देखिए हम का, हम साथ साथ, जैसे कि हम साथ शब्द बनेगा साथ, जैसे कि हम राज, हम सफर, हम सफर का उपसर्ग होगा हम। तो दोस्तों अब हम लोग अंग्रेजी के उपसर्ग पे डिस्कस करते हैं। अंग्रेजी के जैसे कि डिस्कस क्वेश्चन में डिस्कस करते हैं अंग्रेजी के उपसर्ग, जैसे कि हाफ, इसकी हाफ पैंट, हाफ बॉडी, तो हाफ हो जाएगा आपका उपसर्ग, सॉरी उपसर्ग। अब देखिए सब का उपसर्ग, सब पोस्ट मास्टर, सब इंस्पेक्टर, तो सब पहला शब्द उपसर्ग हो जाएगा, ये अंग्रेजी के उपसर्ग हैं। <clears throat> नेक्स्ट है चीफ, चीफ मिनिस्टर, तो पहला शब्द हो जाएगा चीफ मिनिस्टर, उपसर्ग बन जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों जनरल, जनरल मैनेजर, जनरल का उपसर्ग जनरल मैनेजर। और जैसे कि हेड, हेड मुंशी, हेड पंडित, और एक उपसर्ग बन, बन जाएगा जैसे कि हेड कांस्टेबल, तो हेड शब्द उपसर्ग हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए आप लोग, उपयुक्त की भांति प्रयुक्त होने वाला अव्यय, जैसे कि का, का, का हो जाएगा कु, का पुरुष कुपुत्र, जैसे कि चिर, चिरकाल, चिरायु, तो चिर, ची का हो जाएगा उपसर्ग चिर। जैसे कि सह, सह उपसर्ग हो गया, सहचर शब्द बनेंगे सहचर, सहकर्मी। अब देखिए दोस्तों आ से क्या बनेगा, अन, अनीति, अधर्म, अनंत। तो आ शब्द आ रहा है इसमें, अन, अन में भी आ रहा है, अनीति में भी आ रहा है, अधर्म में भी आ रहा है, अनंत में भी आ रहा है, तो इसमें आ शब्द उपसर्ग बन जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों अंतर, तो इसका होगा अंतर्न्याद, अंतर्ध्यान। इस टाइप से आप इसको उपसर्ग से समझ सकते हैं दोस्तों।
तो दोस्तों अब हम लोग कुछ उपसर्ग के क्वेश्चन पे डिस्कस कर लेते हैं जो गत वर्ष क्वेश्चन पूछे गए हैं RO और ARO में। तो दोस्तों आप लोग सबसे पहले एक पेन और कॉपी ले लीजिए, उसमें आप इन क्वेश्चन के आंसर काउंट कीजिए कि इन चार ऑप्शन में इनका आंसर क्या होगा। मैं आप लोगों को समय दूंगा जिसमें आपको इसमें क्वेश्चन का आंसर बताना है। तो दोस्तों जितने भी आंसर आपके सही होंगे उसी हिसाब से आपके नंबर पक्के होंगे। आपके इतने आंसर जितने सही सही होंगे उतने नंबर आपके एकदम करेक्ट माने जाएंगे। दोस्तों दोस्तों कॉपी और पेन ले लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। पहला कि अधिग्रहण का उपसर्ग क्या होगा। आपके ऑप्शन है एक आ, दूसरा अप, तीसरा ग्रहण, चौथा अधि। तो बताइए दोस्तों इसमें से आंसर क्या होगा। तो आशा करते हैं दोस्तों आप लोगों ने आंसर पता कर लिया होगा इसका। तो दोस्तों अधिग्रहण का जो उपसर्ग होगा वो होगा अधि, स्टार्टिंग का पहला शब्द, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, अधि, अधि हो जाएगा उपसर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभ्यर्थी का उपसर्ग क्या होगा। आपके ऑप्शन है एक अभि, दूसरा अब, तीसरा आ, चौथा अर्थी। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोगों ने आंसर पता कर लिया होगा दोस्तों। तो दोस्तों अभ्यर्थी का आंसर होगा अभि। नेक्स्ट उपसर्ग है दोस्तों, प्रत्यक्ष का उपसर्ग क्या होगा। आपके ऑप्शन है प्रति, दूसरा प्रत, तीसरा प्रा, चौथा अच्छ। तो बताइए आप लोग आंसर क्या होगा। तो दोस्तों प्रत्यक्ष का आंसर होगा प्रति। नेक्स्ट है निरोग का उपसर्ग क्या होगा। आपके आंसर है, सॉरी आपके ऑप्शन है एक नी, दूसरा निर, तीसरा नीर, चौथा रोग। तो दोस्तों निरोग का उपसर्ग होगा रोग। नेक्स्ट है दोस्तों निर्दोष का उपसर्ग क्या होगा। आपके ऑप्शन है एक नी, दूसरा नी, तीसरा निर, चौथा निश्य। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोगों ने आंसर पता कर लिया होगा इसका कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा निर। नेक्स्ट देखते देख, देखते हैं दोस्तों दर्शल का उपसर्ग क्या होगा। आपके ऑप्शन है दा, दूसरा असल, तीसरा है दर, चौथा है शल। तो दोस्तों दर दर असल का उपसर्ग होगा दर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेखबर का उपसर्ग क्या होगा। आपके ऑप्शन है एक बा, दूसरा बे, तीसरा बा, चौथा बर। तो दोस्तों बेखबर का उपसर्ग होगा बे, स्टार्टिंग का पहला अक्षर बे। नेक्स्ट देखते हैं अध्यापिका का उपसर्ग क्या होगा। अध, दूसरा है अ, तीसरा है पका, चौथा है क।
तो दोस्तों अध्यापिका का उपसर्ग होगा अध, अध्यापिका। नेक्स्ट है उपसर्ग, उद्घाटन का उपसर्ग क्या होगा? आपके ऑप्शन है एक उद, दूसरा उत, तीसरा है उ, चौथा है टन। तो दोस्तों उद्घाटन का उपसर्ग होगा उत। नेक्स्ट क्वेश्चन, लावर लावारिश का उपसर्ग क्या होगा? आपके ऑप्शन है एक ला, दूसरा ला, तीसरा है रिस, चौथा है इस। तो बताइए लावारिश का उपसर्ग क्या होगा? तो दोस्तों लावारिश का उपसर्ग होगा ला, लावारिश, ला बारिश। अब हम लोग प्रत्यय पे कुछ क्वेश्चन पे डिस्कस कर लेते हैं। काफ़ी क्वेश्चन मिले जुले क्वेश्चन हैं, ऐसे भी हैं जो कदवर्ष पूछे जा चुके हैं RO/ARO में। तो बताइए निम्न निम्नलिखित में प्रयुक्त युक्त शब्द का चयन कीजिए। प्रत्यय में युक्त शब्द का प्रयोग कीजिए। इनमें युक्त शब्द कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए इकहरा, बी आजन्म, सी परामर्श, डी खुशबू। तो दोस्तों युक्त शब्द का आंसर होगा इकहरा। इसमें युक्त है इकहरा, युक्त जो शब्द प्रत्यय होगा वो होगा युक्त शब्द में इकहरा शब्द है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नांकित में कौन सा शब्द विदेशज है? विदेशज है। आपके ऑप्शन है ए औरत, बी आग, सी खेत, डी पगड़ी। तो दोस्तों बताइए आंसर क्या होगा? आशा करते हैं दोस्तों आप लोगों ने आंसर पता कर लिया होगा। दोस्तों विदेशज शब्द में वो औरत शब्द एक विदेशज है, औरत। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, निम्नांकित में से व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध शब्द को चुनिए। आपके ऑप्शन है ए श्री भग श्री भगवत भागवत की कथा पंद्रह दिनों में समाप्त हुई, बी यूनान गहरे आर्थिक संकट से घिरा हुआ है, सी पृथ्वी का कोई भी देश कंप्यूटर क्रांति के प्रभाव से अछूता नहीं रहा, डी है अभी देश में शपथ सर्वत्र शांति है। तो बताइए इसमें कौन सा अशुद्ध वाक्य है? तो दोस्तों इसमें यूनान गहरे आर्थिक संकट से घिरा हुआ है, इसमें अशुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में से अव्ययीभाव समास का उदाहरण चुनिए। आपके ऑप्शन है ए रक्त पुष्प, बी गंगाजल, सी सीताराम, डी निसंदेह। तो बताइए इसमें अव्ययीभाव समास कौन सा है? तो दोस्तों निसंदेह में अव्ययीभाव समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्रज्ञा में इनमें से किस वर्ग में है? नंबर आपके ऑप्शन है ए संयुक्त व्यंजन, बी दीर्घ व्यंजन, सी स्वर व्यंजन, डी व्यंजन। तो बताइए छत्रज्ञा में किस वर्ग में है?
तो दोस्तों इसमें संयुक्त व्यंजन ये आंसर होगा क्षेत्रज्ञ में एक किस वर्ग में संयुक्त व्यंजन में क्षेत्रज्ञ आ जाता है। नेक्स्ट है ई, ई और बड़ी ई किस प्रकार के वर्ण हैं? आपके ऑप्शन है कंठस्थ, बी दंतस्थ, सी दंतोष्ठ, डी तालुभ्य। तो बताइए ई और ई किस प्रकार के वर्ण हैं? तो दोस्तों ई, ई और बड़ी ई ये तालुब के वर्ण हैं, ये तालुब से बोले जाते हैं। नेक्स्ट है जहां विरोध ना होते हुए भी विरोध का आभास किया जाता है वहां कौन सा अलंकार होता है? आपके ऑप्शन है ए अतिशयोक्ति, बी विरोधाभास, सी श्लेष, डी है यमक। तो बताइए दोस्तों किसका आभास होता है? आशा करते हैं दोस्तों आप लोगों ने आंसर पता कर लिया होगा इसका। तो दोस्तों जहां विरोध ना हुए भी विरोध का आभास किया जाता है वहां पर विरोधाभास अलंकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छंद शास्त्र का दूसरा नाम है। आपके ऑप्शन है ए राजनीति शास्त्र, बी रसायन शास्त्र, सी पिंगल शास्त्र, डी दर्शन शास्त्र। तो बताइए दर्शन शास्त्र, दर्शन शास्त्र का दूसरा नाम क्या है? तो दोस्तों दर्शन शास्त्र का दूसरा नाम है पिंगल शास्त्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, पणिनि में या रा ला वा को संक्षेप में क्या कहा गया है? आपके ऑप्शन हैं ए यलब, बी यरलब, सी गण, डी यण। तो बताइए दोस्तों या रा ला वा में संक्षेप में क्या कहा गया है? तो दोस्तों या रा वाला में संक्षेप में कहा गया है यण। आपका आंसर होगा डी यण। नेक्स्ट है श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होगा? ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आपको पता ही होगा। अगर आप लोगों ने इसके नियम पढ़े होंगे तो आपको जरूरी इसके पता होगा कि श्रृंगार रस में कौन सा स्थायी भाव है। तो बताइए कौन सा स्थायी भाव है इसमें? तो दोस्तों श्रृंगार रस में जो स्थायी भाव वो है रति। नेक्स्ट क्वेश्चन, अति प्लस उत्तम, अति उत्तम में निहित संधि का प्रकार बताइए। अगर आप लोगों ने संधियों के नियम पढ़े होंगे तो आप लोगों को जरूर पता होगा। तो दोस्तों बताइए इसमें कौन सी संधि होगी अति प्लस उत्तम में? तो दोस्तों अति प्लस उत्तम में यण स्वर संधि प्रयुक्त की जाएगी। नेक्स्ट है जो मांस खाता है के लिए उपयुक्त शब्द है। आपके ऑप्शन हैं ए निरामिष, बी समाइस, सी सर्व सर्वक्षी, डी हिंसाचारी। तो बताइए जो मांस खाता है के लिए उपयुक्त शब्द है। तो दोस्तों जो मांस खाता है उसके लिए उपयुक्त शब्द है शमिश। नेक्स्ट है पा वर्ग का अंतिम व्यंजन है। आपके ऑप्शन है फा, बी बा, सी मा, डी ना। तो बताइए पा वर्ग का अंतिम व्यंजन कौन सा है? तो दोस्तों पा वर्ग का अंतिम व्यंजन है माँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में से क्रिया विश्लेषण को चुनिए। आपके ऑप्शन है ए गोलाकार, बी विद्वतापूर्वक, सी दूना, डी निर्दय। तो बताइए कौन सा आंसर होगा? क्रिया विश्लेषण को चुनिए। तो दोस्तों इसका आंसर होगा दूना में क्रिया विश्लेषण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामासिक पद में भेड़ बकरी में प्रयुक्त समास है। आपके ऑप्शन है ए तत्पुरुष समास, बी अव्ययीभाव समास, सी द्वंद्व समास, डी कर्मधारय समास। तो भेड़ बकरी में प्रयुक्त समास कौन सा है बताइए आप लोग। तो दोस्तों भेड़ बकरी में द्वंद्व समास है। द्वंद्व समास का पहचानने का तरीका है कि बीच में लाइन जैसी होती है, इस प्रकार से लाइन जो होती है भेड़ बकरी बीच में लाइन, तो इससे आप द्वंद्व समास पहचान पहचान सकते हैं। सबसे आसान तरीका इसको पहचानने का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आ उपसर्ग में निहित निर्मित नहीं है? अगर आपको, अगर आपने ध्यान से मेरे ऊपर वाले कोई नियम पढ़े, हमने आपको बताया है नियम, अगर आपने समझे होंगे तो आप बता सकते हैं कि इसमें आ उपसर्ग निर्मित नहीं है। आपके ऑप्शन है ए आजन्म, बी अवज्ञा, सी आमरण, डी आगमन। तो बताइए आ उपसर्ग में निर्मित नहीं है। तो दोस्तों इसमें अवज्ञा में आ शब्द निर्मित नहीं है। देखिए आजन्म आ, आ, आ बड़ा आ सब में है तो अवज्ञा में नहीं है, तो गलत हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? तो बताइए, पहचानिए और हमको बताइए। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोगों ने ऑप्शन देख के पता कर लिया होगा। थोड़ा मैं टाइम आप लोगों को और दे रहा हूं, तो बताइए। तो दोस्तों इसमें सभागृह का निर्माण कार्य संपन्न हुआ, आंसर होगा सी, ये अशुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट है दोस्तों, सपेरा नामक शब्द रूप से प्रत्यय को अलग कर मूल रूप को लिखिए। आपके ऑप्शन है ए एरा, बी शाह, सी पेरा, डी है उपयुक्त सभी मूल रूप हैं। तो बताइए सपेरा नामक मूल शब्द में प्रत्यय को अलग करके बताइए। तो इसका आंसर होगा एरा, सपेरा एरा। प्रत्यय मैं आपको पहले बताया था, लास्ट शब्द वाला जो प्रत्यय होगा वो लास्ट वाला प्रत्यय, स्टार्टिंग वाला उपसर्ग। तो लास्ट वाला जो होगा प्रत्यय वो एरा, सपेरा एरा निकल रहा है तो एरा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नांकित में से भाववाचक संज्ञा के उदाहरण को चुनिए। आपके ऑप्शन है ए रेगिस्तान, बी हिमालय, सी एकता, डी भारतवर्ष। तो बताइए भाववाचक संज्ञा के रूप में उदाहरण को चुनिए। तो दोस्तों इसमें भाववाचक संज्ञा के उदाहरण वो एकता में भाववाचक संज्ञा का एक उदाहरण है। अब आपको देशज शब्द चुनना है, किसमें देशज शब्द कौन सा है। आपके ऑप्शन है ए करम, बी परिवार, सी गड़बड़, डी किशन। तो बताइए इसमें देशज शब्द कौन सा है। तो दोस्तों सी गड़बड़, इसमें देशज शब्द है, गड़बड़ में देशज शब्द है।
तो दोस्तों नेक्स्ट है कि शब्द सार्थक तभी रह जाएंगे जब आपके ऑप्शन है उनका निश्चित अर्थ हो, वे बोलने में सरल हों, सी वे वाक्य में प्रयुक्त हों, वे भाषा में प्रयोग किए गए हों। तो आंसर होगा ए, उनका निश्चित अर्थ हो। नेक्स्ट है, ऋजु का विलोम शब्द कौन सा है? आपके ऑप्शन है ऋतु, मृदु, वक्र, अध। तो ऋजु का विलोम शब्द होगा वक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आंख लगना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? आपके ऑप्शन है आसक्त होना, नींद आना, सी गहरी नींद में सोना, डी आंख का चिपक जाना। तो आंख लगना मुहावरे का अर्थ होगा नींद आना। नेक्स्ट है, तपोवन में प्रयुक्त संधि का नाम? स्वर संधि, बी विसर्ग संधि, सी व्यंजन संधि, इनमें से कोई नहीं। तो तपोवन में प्रयुक्त संधि होगा विसर्ग संधि। नेक्स्ट है, किन व्यंजनों को अर्धस्वर कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ना, ड़ा, बी है सा, शा, सी है वा या, डी या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें अर्धस्वर जो होगा वो होगा उसमें वा और या में, ऑप्शन होगा सी सही आपका। नेक्स्ट है, सही वर्तनी चुनी है, अंतर्गत, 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 उपयोग में से कोई नहीं। तो इसमें सी आपका आंसर सही होगा, अंतर्गत। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? आपके ऑप्शन है पानी, बाल्टी, चूड़ी, इमली। तो इसमें पानी शब्द एक स्त्रीलिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से द्वंद्व समास का उदाहरण कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए पीताम्बर, बी नेत्रहीन, सी चौरा, डी रुपया पैसा। जैसा कि मैंने पहले बताया था आपको, द्वंद्व समास पहचानने का सबसे आसान तरीका है इस टाइप का अगर बीच में दिया हो योजक चिन्ह, इसे बोलते हैं योजक चिन्ह। अगर योजक चिन्ह दिया हो तो वो द्वंद्व समास का उदाहरण होता है। तो रुपया पैसा में द्वंद्व समास है। नेक्स्ट है, फेरी वाला, मिठाई लगाओ, इन शब्दों में प्रयोग हुआ है। क्या प्रयोग हुआ इसमें फेरी वाला और मिठाई में? तो उसमें प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थ के विचार से संज्ञा कितनी प्रकार की होती है? आपके ऑप्शन है चार, बी पांच, सी छह, डी सात। तो संज्ञा के विचार से संज्ञा पांच प्रकार की होती हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करें। बेल आइकॉन पर क्लिक करने से होगा ये कि जो मैं नई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी आप लोगों को आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।